तो दोस्तों फाइनली कुछ ना कुछ तो यहाँ पर Shiba Inu से रिलेटेड हमें कुछ नया आता दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर इस तरह का कुछ अप ट्रेंड और डाउन ट्रेंड हमें मार्केट में देखने को मिल रहा है। इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पर Shibarium की, तो Shibarium से रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा अपडेट्स आ चुकी है। Shibarium की जहाँ तक बात की जाए तो सतोशी कुसामा ने अपने जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं उनको यहाँ पर रिवील कर दिया है। साथ ही में इन्वेस्टर्स की टेस्टिंग की जा रही है, इसकी स्पीड और कॉस्ट को सारी चीज़ों को रिवील किया जा रहा है। साथ ही में अगर हम बात करें यहाँ पर अडॉप्शन की, तो वाइड स्प्रेड एक मास अडॉप्शन हमें देखने को मिल रहा है, जहाँ पर 500,000 वॉलेट्स क्रिएट किए जा चुके हैं। इसी के साथ में रिसेंटली टीवीएल जो इसने लॉक किया है वो ऑलमोस्ट 1.5 मिलियन डॉलर्स के आसपास है। तो ओवरऑल अगर हम बात करें तो यहाँ पर Shibarium बहुत ही अच्छी तरह से परफॉर्म करता नजर आ रहा है। दूसरी तरफ यहाँ पर प्रेडिक्शंस लगा दिए गए हैं Shiba Inu के एक्सटेंड जाने के, उसके बारे में भी हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो मेक श्योर आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। इसी के साथ में क्रिप्टो से रिलेटेड ऐसे ही वीडियोज़ को देखते रहने के लिए हमारे चैनल the Crypto Byte को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और साथ ही में हमारे टेलीग्राम ग्रुप और ट्विटर हैंडल को ज्वाइन करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। वहां पर भी हम इस तरह की अपडेट्स रेगुलर बेसिस पर देते रहते हैं। हेलो दोस्तों, welcome to the Crypto Byte और आज हम लोग बात करने वाले हैं Shiba Inu यानी कि शिब के बारे में। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं करंटली इस कॉइन का प्राइस काफ़ी ज़्यादा नीचे आ चुका है। रीजंस काफ़ी सारे हैं, मार्केट क्रैश हो गया, Shibarium भी पूरी तरह से फेल हो गया। अब यहाँ पर Shibarium का रीलॉन्च हुआ है और इसके बाद यहाँ पर इसकी कॉस्ट और इसकी स्पीड को यहाँ पर रिवील कर दिया गया है। सबसे पहले हम उसी चीज़ के बारे में डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इथेरियम से अगर हम कंपेयर किया जाए तो यहाँ पर सतोशी कुसामा ने, जिसके लीड डेवलपर है, उन्होंने एक स्टेटमेंट दे दिया है, I am testing the Shibarium bridge sending ETH to Shibarium, so you don't have to test it yourself. तो यहाँ पर कम्युनिटी को एक इन्होंने स्टेटमेंट दे दिया है, एक छोटा सा ट्वीट कर दिया है कि आपको खुद से टेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, मैंने खुद यहाँ पर अपने खुद के इथेरियम Shibarium ब्लॉकचेन के थ्रू दूसरे वॉलेट्स में सेंड किए हैं। तो इस तरह का कुछ टेस्टिंग की जा रही है सतोशी कुसामा के थ्रू डायरेक्टली। साथ ही में अगर हम बात करें यहाँ पर टाइमिंग की, स्पीड की, तो यहाँ पर ऑलमोस्ट दो से तीन सेकेंड्स के अंदर एक ट्रांजेक्शन कंप्लीट किया जा रहा है। तो Shibarium के अगर हम इनिशियल स्पीड की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा स्लो है as compare to other blockchains, लेकिन इसके बावजूद यहाँ पर ट्रांजेक्शन जो है वो स्पीड में होते दिखाई दे रहे हैं दो से तीन सेकंड्स के अंदर। और साथ ही में यहाँ पर जो ट्रांजेक्शन फीस है वो भी यहाँ पर कम से कम चार्ज की जा रही है। अगर हम मेटामास्क की ट्रांजेक्शन फीस की बात करें तो ऑलमोस्ट 2.65 डॉलर्स के आसपास है। Shibarium जो चार्ज कर रहा है वो ऑलमोस्ट इथेरियम के ट्रांजेक्शन पर ऑलमोस्ट 1.95 डॉलर्स चार्ज कर रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेटामास्क की ट्रांजेक्शन फी Shibarium की ट्रांजेक्शन फी से कंपेयर की जाए तो काफ़ी ज़्यादा है। तो इस हिसाब से देखा जाए तो Shibarium इस समय पर काफ़ी लेस ट्रांजेक्शन फी चार्ज कर रहा है। दूसरी तरफ अगर हम बात करें यहाँ पर अडॉप्शन की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पिछले तीन से चार दिनों के अंदर जब से Shibarium का हमें रीलॉन्च देखने को मिला, यहाँ पर Shibarium का एक मास अडॉप्शन वाइड स्प्रेड हमें देखने को मिला है, जहाँ पर 500,000 वॉलेट्स क्रिएट किए जा चुके हैं, वो भी इतने कम समय के अंदर। दूसरी तरफ Shibarium अपने नए माइलस्टोन्स को अचीव करता नजर आ रहा है और यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर हम ट्रांजेक्शन की बात करें तो ओवरऑल फिगर आउट किया जाए तो ऑलमोस्ट 628,000 ट्रांजेक्शन हमें रिसेंटली पिछले पाँच से छः दिनों के अंदर देखने को मिल चुकी है। तो यहाँ पर वॉलेट ग्रोथ हमें देखने को मिल रही है, ब्लॉक्स ग्रोथ हमें देखने को मिल रही है, स्पीड में हमें इंक्रीमेंट धीरे धीरे देखने को मिल रहा है। साथ ही में यहाँ पर वॉलेट्स भी अच्छे खासे क्रिएट किए जा रहे हैं कम्युनिटी के थ्रू, आर्मी के थ्रू। दूसरी तरफ माइलस्टोन को यहाँ पर अचीव कर लिया है। यहाँ पर माइलस्टोन स्काई रॉकेट हो चुका है ऑलमोस्ट 1.5 मिलियन डॉलर से। और यहाँ पर यही एक बहुत बड़ी अपडेट है जिसके कारण Shibarium को अब एक फेलियर ना बोलते हुए एक सक्सेस माना जा रहा है। पिछले 24 आवर्स की जहाँ तक बात की जाए तो ऑलमोस्ट 300,000 एड्रेसेस क्रिएट किए जा चुके हैं, जो कि ऑलमोस्ट 60% ग्रोथ है इसके ट्रांजेक्शन रेट के अंदर। तो यहाँ पर क्लियरली ये ब्लॉकचेन बहुत ही अच्छी तरह से परफॉर्म कर रही है। साथ ही में यहाँ पर एक रुपए के प्रेडिक्शंस भी लगा दिए गए हैं। अब यहाँ पर Shibarium लॉन्च किया जाए और एक रुपए का प्रेडिक्शन ना लगाया जाए, ऐसा तो हो ही नहीं सकता है। तो यहाँ पर एक रुपए का प्रेडिक्शन लगा दिया गया है और कब तक कितने टाइम में हमें ये कॉइन एक रुपए तक ज़्यादा दिखाई देगा, चलिए हम डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं करंटली ये कॉइन अपने ऑल टाइम हाई से लगभग 90% से नीचे चल रहा है। बाकी कॉइन्स का भी ऑलमोस्ट ऐसा ही हाल है क्योंकि मार्केट क्रैश हुआ है और यहाँ पर बुलरन के बाद इतने बड़े प्राइस पॉइंट पर आज तक कोई भी कॉइन नहीं पहुंच पाया है। दूसरी तरफ अगर shiba inu coin को आज की डेट में एक रुपए तक पहुंचना है तो इस कॉइन को लगभग अपने प्राइस में 121,000% की ग्रोथ दिखानी पड़ेगी, तब जाकर ये हमें एक रुपए तक या फिर एक सेंट तक जाता दिखाई देगा। और ये बहुत ही बड़ी ग्रोथ है। 90% ग्रोथ दिखाने के बाद ये कम से कम अपने ऑल टाइम हाई को टच करेगा। लेकिन अगर ये कॉइन अगले कुछ सालों में ऑलमोस्ट 121,000% की ग्रोथ दिखा देता है, तब हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं इस कॉइन को एक रुपए तक जाने के लिए, जो कि करंटली पूरी तरह से इम्पॉसिबल है। लेकिन अगर बुलरन आ जाता है तो यहाँ पर एक्सपेक्टेशंस बढ़ जाती है। हालांकि इतने बड़े प्राइस पॉइंट पर बुलरन में भी shiba inu का टच करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। दूसरी तरफ अगर हम बात करें यहाँ पर टेक्निकल एनालिसिस की, तो डिस्पाइट काफ़ी सारी चीज़ें हमें देखने को मिली, यहाँ पर Shibarium का फेलियर हमें देखने को मिला, जो कि एक बड़ी होप थी इन्वेस्टर्स के लिए कि इसके बाद हो सकता है shiba inu का प्राइस हमें एक पैसे तक जाता दिखाई दे, जिसके बाद एक रुपये का जो टारगेट होगा वो और ज़्यादा ईजी बन जाएगा। लेकिन ये भी पूरी तरह से फेल हो गया। तो यहाँ पर टेक्निकल एनालिसिस के हिसाब से एक्सपेक्टेड है कि लगभग पाँच से दस साल के अंदर हमें shiba inu coin एक सेंट तक जाता दिखाई दे सकता है। दूसरी तरफ कई सारे एक्सपर्ट्स का ये कहना है कि इस बुलरन में या फिर नेक्स्ट बुलरन में ही shiba inu coin हमें एक रुपये तक जाता दिखाई दे। तो ये दोनों थ्योरीज क्लियरली इंडिकेट कर रही है कि shiba inu को टाइम लग सकता है। हालांकि एक्सपेक्टेड यही है कि shiba inu coin जल्द से जल्द एक रुपये तक जाए और ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट्स अपने इन्वेस्टर्स को दे। तो ये थी हमारी आज की अपडेट shiba inu coin से रिलेटेड। होप आपको मेरे इस वीडियो ने शिब से रिलेटेड करंटली सारी इन्फॉर्मेशन दी होगी। अगर दी है तो इस वीडियो को Like कर दीजिए, हमारे चैनल द Crypto Byte को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही में आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें इसी तरह से सपोर्ट करते रहिए, हमें ऐसे ही प्यार करते रहिए ताकि हम आगे भी आपके लिए ऐसे ही वीडियोस रेगुलर बेसिस पर लाते रहे। कल फिर मिलेंगे क्रिप्टो की नई अपडेट्स के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।